हे दोस्तों नमस्कार एक बार फिसे स्वागत है आपके अपनी गुटूब चैनल गुरुजीग जाम सेंटर पर तो दोस्तों में आपर उत्तर प्रदेश स्पेसल का टेस लगाएंगे जुकि डेली एक लास होती है साम साधे साध बजे ठीके साम साधे साध बजे होती है चलिए यहांपर आपका पहला प्रसंदिया गया है कि माननी 80 रमपरण प्रवंदन सहस्थान का है इस्तित है देख लीजे माननी 80 रमपरण प्रवंदन सहस्थान यहांपर राइट अंसर क्या हो ज़ेगा राइट अनसर विल्कुश स啊 काफि लोगो की जवाब आ और अगले प्रस्णाप से पूछा गया है यहां पर आपसे कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में पर रेटन विभाग की स्थापना कब की गई थी तो राइट अंसर आपको क्या हो जाएगा राइट अंसर विल्कुछ सही है और आपसे कह रहा है 1956 में उत्तर प्रदेश में पर रेटन विभाग की स्थापना की गई थी याद रखेगा ठीके और अगले प्रस्णाप से पूछा गया है कर आपसे पर रेटन पुलिस का गठन कब किया गया तो पर रेटन पुलिस का गठन किया गया था 2001 और 2002 के बीच में तिस प्रकास से में कितने परिपतों को चिनहित किया गया है प मितलब की घर देने के लिए यहां पर आपकी जो चिन यह कै correlateया एक आपका धिन किया गया है प्रतर प्रदेश में paying guest योजना कब से चलाई जा रही है जो आपके कैसकते हैं आपके यात्री वगरा आते हैं दर्सक लोग होते हैं उनके लिए आपकी है तो paying guest योजना कब से चलाई जा रही है तो 5 का जवाब किया हो जएगा 5 का जवाब हो जएगा option right आपका या पर C number पर 1994 से चलाई गई है आपकी पेंग इस्ट योजना ठीक है फाइब को अपका सी हो जाएगा नेश प्रसना आप से गला पूछा गया है कि उनेशको की विश्व दरोवर सूची में राज जी के कितने इसमारक आपके सामिल हैं हमने टेलीग्राम पर भेजवी दिया है ठीक है जो लोग टेलीग्राम से ने जुड़े हैं टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाएए वहाँ पर कुछ आवस्थेक पीडिया भी मिल जाती है ठीक है आप लोग सर्च करिए देव जी के ट्रिक टेलीग्राम पर सर्च करिएगा देव जी के ट्रिक तो वहाँ पर आपको आव भवन किस जनपद में होस्तित है कनक भवन किस जनपद में है सभी लोग को पता है कि जो आपका आयुद्ध्या था उसका वर्तमान आपका फैजाबाद है है ना जो आपका फैजाबाद माप करिए कि जो फैजाबाद है है ना इसका वर्तमान आपका आयुद्ध्या हो चुका है तो आपके कह सकते आयोध्या में जो की option आपका कौन सो हो जएगा सी नमबर आपके फायजाबाद ठीक है हमने बताया कि पहले फायजाबाद हुआ को अधिकरत किया गया है राज में इको परेटन है तो किस विभाग को अधिकरत किया गया है आठका जवाब देना है आठका जवाब हो जएगा option right यहां पर आपका डे नमबर आपके वन विभाग को याद रखे कि राज में इको परेटन है तो किस विभाग को तो आपके वन पुछा है कि उत्तर प्रदेश में अप्रवासी भारतियों के लिए अपने पूरूजों की टाला संबंदी कौन सी योजना चलाई जा रही है देख सकते हैं कि जो आपके अप्रवासी भारती है और अपने पुरुजों की तला संबंदी जो आपकी योजना चलाई जा रही है यह आपकी योजना कौन सी है कौन सी योजना है तो राइट अंसर आपका होज़ेगा यहां पर आपका थर्ड नमबर डिस्कवर य कौछ गया है कि प्राचीन कालीन आईच्छत्र वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस्स जनपद में है पूचा गया है कि जो आपका आईच्छत्र जो वर्तमान का बनेगा मिल्कुम सही है यहाँ पर आपका जवाप सही क्या होजेगा 10 का जवाब सभी लोग जवाब साथ में दीजिए तो बिल्कुत सही जवाब आचुका है सभी का option अप कहाँ पर हो जगा D नमबर आपके बरेली में कहाँ पर है? बरेली में है option रेट अप कहाँ पर D से हो जगा बरेली अगले प्रसिकोर बढ़ते हैं अगला पुछा गया है कहरा आप से अतरंजी खेडा वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? अतरंजी खेडा वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? चलिए 11 का जवाब देना है कई बार हमने आपको पढ़ाया है यहां से लोहे की जो आपके साच भी मिले हैं तो अतरंजी खेड़ा जो आपके है वो आपके कहाँ पर यहाँ पर ग्यारक उप्सन राइट आपका जवाब होजेगा उप्सन आपका भी आपके एटा देखें लगभग आपको यहाँ पर पहुंचना है ठीक है उसी के आसपास आपको मिलेगा तो ग्यारक उप्सन आपके यहाँ पर भी होजेगा और अगले प्रस्ट को राते प्रस्ट आप से एगला है कि महाजनपत काल में आयोध्या किस महाजनपत का भाग था देखें महाजनपत काल जो आपके 16 महाजनपत थे है ना उसमें से आयुद्ध्या किस महा जिन्पथ् का लगभग आपका भाग था तो यहां पर आपका जवाब होझेगा बाराक ओप्शन राइट आपका कोसल ठेके कौन था आपका? तो कोसल था ओप्शन राइट आपका बाराक कोसल आपका अपका बी नमबर कोसल नेस्ट प्रस्ण आपसे एगला पूछा गया है कापिल वस्तु की पहँचान उतर प्रदेश के किस जनपस से की गई है देखे कापिल वस्तु और उतर प्रदेश में जो आपकी पहँचान की गई है आपकी कापिल वस्तु की किस जनपस से की गई है तेरा का जवाब देना है और तेरे को option right आपका जवाब हो जाएगा option right आपका यहाँ पर यह नंबर आपके सिधार्थ नगर ठेके कपिल वर्षती की पैंचान आपके किस जनपत से तो आपके सिधार्थ नगर से की गई है option आपका यहाँ पर फर्स्ट हो जाएगा और अगला प्रस्ट दिया है कि लुंबनी उत्तरप देश के 21 जनपत के सबसे समीपस्थ है लुंबनी उत्तरप देश के 21 जनपत के सबसे समीपस्थ है यहाँ पर आपका जवाब देना है जवाब देना है बिलकुँ सही है लुंबनी जवाब की पढ़ती है वो आपके समीब किसके तो आपकी महराज गंज में है महराज गंज और अपसन अपर D हो जएगा नेश्ट प्रस्ण आपका है संत मलूक दास की जन्मिस्थली कहां थी चलिए जवाब दीजे संत मलूक दास की जन्मिस्थली कहां थी जन बिस्तिली कहां थी बिल्कुछ सही है option आप कहां पर हो जएगा option आप कहां पर हो जएगा आपका third number आपके कड़ा ठीके कड़ा और कड़ा देख सकते हैं नीचे उसी से related आपका प्रस्न दिया गया है कि कड़ा आज किस जिले में इस्तित है कड़ा आज किस जिले में इस्तित है तो right answer आप कहां पर यह हो जएगा आपके कौसांबी ठीके तिस प्रकास से option आप कहां पर इसका प्रस्न लग हो जएगा first number अगले प्रस्न को बढ़ते हैं प्रस्न आप से गला पूछा गया है कर आप से घोसित राम विहार का निर्माण किस जन्पद में करवाया गया था घोसिता राम है घोसिता राम है माप करिये घोसिता राम है तो घोसिता राम विहार का निर्माण किस जन्पद में करवाया गया था सत्रा का जवाब क्या बनेगा 17 का जवाब बिल्कुर सही जवाब है Option आपके याँ पर हो जएगा 3rd नमबर आपके कौसामबी ठीके कहाँ पर आपके कौसामबी Option आपका 3rd हो जएगा और एगला प्रस्वाब का दिया है कि जैन धर्मे के प्रतम तीर्थकर का जर्म कहा हुआ था जैन धर्मे के प्रतम तीर्थकर का जो जर्म है ठीके इनका जर्म कहाँ पर हुआ था 18 जवाब देना है चलिए सही जवाब है यहाँ पर 18 का जवाब लगवग सभी का जवाब आ चुका है चलिए बिल्कुर सही जवाब है देखे जैन्धर में के प्रथम तीर्थकर ठेकोन ठेकोन थे तो आदिनाथ जी जिन्हें हम लोग रिसब दियो जी भी कहते हैं ठीके आदिनाथ या इन्हें हम लोग रिसब दियो की नाम से जानते हैं अब आपको पता चल गया होगा कि ये जो आपकी जन्मिस्तिली है वो आयोध्या नगरी ठीक है बिल्कुत सही है सभी का जवाब आच चुका है यहां पर आपस्वन आपके यहां पर फर्ष हो जेगा आयोध्या में हुआ था याद रहेगा चलिए अगले प्रस्विकुराते हैं प्रस्णाप से जगला है कि कालपी किस जनपद में इस्तित है बिल्कुन सही है आपके किस जनपद में है किस जनपद में तो अपसनप के यहां पर फर्ष हो जगा आपका जॉबोặt हो ज़यगा आपके इंटो से निर्मित आपका है यह आपके कानपुर देहात में पढ़ता है भीतर गाउं ठीके तो आपसे आपके यहाँ पर फर्स हो जगा कानपुर ने इस प्रसनाप का दिया है कि साकुम्बरी देवी का मंदिर किस जनपद में है 21 का जवाब देना है 21 का जवाब देना है विल्कुर सही है सा से साकुम्बरी और सा से सहारनपुर है ना तो सहारनपुर जो आपके संत्रे के लिए प्रिशिद्ध है और कह सकते हैं कि आपके प किस जनपद में उस्तित है यहाँ पर मगहर देख सकते हैं यह आपके बिलकुँ सही है 22 का जवाब होज़ेगा option right up का यहाँ पर आपके संत कभी नगर में है आपकी मगहर जो कि आपका option B होज़ेगा नेश प्रसन आपका है उत्तर प्रदेश के किस जनपद में ब्रंगु मंदिर है देखिए यहाँ पर थोड़ी सी बारीखी से इस प्रसन को पढ़िएगा करा उत्तर प्रदेश के किस जनपद में ब्रंगु मंदिर है ठीके कौन साब का यहाँ पर ब्रंगु मंदिर दिया है और भ्रंगू मंदिर जो आपका है वो आपके कह सकते हैं आपके बलिया में हिकापर है बलिया में अब यहाँ से तीन पॉइंट बनते हैं कि उत्तर पदेश के किस जनपत में भ्रंगू रिसी का आसरम और अगर आस्रम की बात करता है तो आपको फरुखाबाद लगाना है और अगर बात करें कि ब्रंगुरिसी धाम तो धाम की बात करें तो वो कह सकते जो आपके अयुद्या के पास आपका कह सकते अमबेटकर नगर जिले के सीमा पर आपका इस्तित है वो आपका ब्रंगु रिसी का धाम है और ब्रंगु रिसी का अस्तरम कहाँ पर है तो आपके फरुखाबाद और अगर पूछे ब्रंगु मंदिर कहाँ पर है तो आपके बलिया में है ये तीनों प्रस्णाप को कनफ्यूज कर सकती एकजाम में समझ में आगे ना इसकारण सिं यहां पर आपका जवाब बनेगा आपके कुसी नगर, कहां पर आपके कुसी नगर, तो 25 को अपका फर्स्ट हो जएगा, और अगला प्रस्ट आपका दिया है, कि गढ़ मुक्तेशवर का मेला किस जनपद में लगता है, बिलकुस सही है, और अपके कहां पर हो जएगा, अलब प्रस्ट आपका दिया गया है, कहर आप से यहां पर, वरा भगवान का एतिहासिक मंदिर कहां है, वरा भगवान का एतिहासिक मंदिर कहां पर है, तो आपके बांदा जनपत की जो आपका चितर कूड है चित्रकूर्ट में गौँँ पढ़ता है राजापुरगाउं वहाँ पन का जन्म हुआ था यादर रखे ऑप्सनाप का 28 का फर्ष्ट हो जाएगा नेस प्रशनाप का है कि संकीषा वर्तमान में किस जन्मपद में है यहाँ पर हमने आपको कई बार बताया है कि आपके जो भगबान बुद्ध हैं उनका जन्म या कैसे उनका सम्मंद कहां से नहीं है तब ये प्रस्णाप को देखने को मिलता है है ना तो संकिसा वर्तमान में किस जन्पद में है तो आपके option अप कड़ी हो जगा आपके फरुखावाद में है परुखावाद में कहा जाता है याँ पर सोने का एक घर भी बना हुआ है ठीक है थोड़ा से चर्चित में रहता है इस कारण आपको पता रखना है अगला प्रसनाप का दिया है कि सूफी संत सेख सलीम चिस्ती का मगवरा कहां है सूफी संत सेख सलीम चिस्ती का मगवरा कहां पर है तीस का जवाब देना है तीस का जवाब बिल्कुछ सही है यह आपके कह सकते हैं जो आपका सिख सलिम चिस्ति फतेपुर्शीकरी है ना तो आपके फतेपुर्शीकरी किसके पास पढ़ता है किसके पास आगरा के पास तो पढ़ता है ना तो इस प्रकास से आपका थर्ड होजेगा आगरा अगला प्रसनाप का है कि पदमावती सती मंद किस जनपद में है 31 का जवाब दीजे पदमावती सती मंदिर कहां पर है तो आपके कन्नाउज में है optionum कहां पर यह हो जएगा कन्नाउज जो कि आपके इत्र नगरी के नाम से जाना जाता है और एगले प्रसनाप से गला पूछा गया है कि रिशियों की तफिस्तिली नायमिसारन कहां पर है रिशियों की तफिस्तिली नायमिसारन कहां पर है 32 का जवाब देना है 32 का जवाब बिलकुत सही है नायमिसारन जवाब का है वो आपके सीतापुर में है कहां पर है आपके तो सीतापुर में है तो 32 को अप्सन राइट आपका जवाब आपका होज़ेगा डिनमबर सीतापुर आगला प्रसन आपका है कि इतमाद दौला का मगबरा कहां रिष्तित है 33 का जवाब दीजे चलिए बिलकुछ सही है जो कि आपके पेटरा डिवरा सैली से बाना हुआ आपका प्रथम मगबरा आपका है तो यहां पर कैसे कि जो रंगीन कांच के आपके टुकड़े होते हो लगा जाते है तो यहां पर आपका इतमाद दौला का मगबरा आपके कहां पर है तो आपके आगरा में है याद रखेगा आपसनप के आपका फस्ट हो जागा आगरा अगला है दयाल बाग कहां है दयाल बाग नाम सुना होगा है ना तो दयाल बाग आपके कहां पर है तो आपके आगरा में है आपसनप का थर्ड हो जागा अगला है कि अच्छे ब्रच उत्तर प्रदेश के किस जन्पद में है अच्छे ब्रच तो अच्छे मतला होता है कभी ना खतम होने वाला है ना तो अच्छे ब्रच उत्तर प्रदेश के किस जन्पद में किस जन्पद में बिल्कु सही है option अप कहा पर हो जेगा अच्छे ब्र है सायद सलार वा मसूद गाजी की जो दरगा है वो आपके बहराइच में है कहां पर है तो आपके बहराइच option आपके यहां पर भी हो जाएगा अगला प्रस्णा आपका है कि तुलसी मानस मंदिर कहां है 37 का जवाब दीजे तुलसी मानस मंदिर कहाँ पर है तो जवाब यहाँ पर आपका बनेगा option right सभी का जवाब बिलकुत सभी आ रहा है तुलसी मानस मंदिर आपके है कहाँ पर तो आपके वारा नसी में है 37 को option आपका थर्ड हो जाएगा अगला प्रसना आपका दिया गया है कहर आपसे कि निर्वाण महोसो कहाँ मनाया जाता है निर्वाण महोसो कहाँ मनाया जाता है कहाँ मनाया जाता है तो याद रिखे निर्वाण आपके कहाँ पर हुआ था बुद्ध का तो आपके कुसी नगर तीस प्रकास याद रखे निर्वान महोसो काँपर तो आपके कुशी नगर option फ़स्ट हो जागा अगला है सोह गौरा किस जन्पद में इस्ती थे तो सोह गौरा जो आपका है यापके काँपर है तो आपके गौरकपुर में है याद रखेगा ओप्सन आपके याँ पर 49 को हो जाएगा थर्ड आपके 100 गोरगपुर में है अगला प्रस्ट आपका है कि लखनो का प्राची नाम क्या था लखनो का प्राची नाम क्या था तो यहाँ पर का जाता है भगवान राम ने कह सकते हैं तो विरासत के रूप में लचमण को दिया था जो आपका कहसे हैं आपका लखनव है और इसका नाम आपके लचमणपुरी या लखनपुरी याद रखेगा कि हमने बताया था कि हिंदी में इसे अड़ा बोल लेते हैं और लेकिन इंगलिस में क्या बोलते हैं यन लिखते हैं चाहे ना हो है ना तो इस प्रकास से यहां पर कह सकते हैं कि लिखने में आपकी होती आड़ा और ना का प्रयोग कर देते हैं लेकिन वर्ड जो इंगलिस में होती हैं आपकी एक ही होते हैं और प्राइक्टा एक्जाम में इंगलिस को जादा दी जाती है इंगलिस वाला मान से फर्स्ट और सेकेंड दोनों हो जाएंगे अगला प्रस्णाप का है कि जैन धर्मी के 23 तीर्थकर पारसुनात का जर्म उत्तर प्रदेश के किस जर्मपद में हुआ था देख लिजे अकबर का मकबरा भी आपको सिकंदरा में है है ना तो जवाब यहाँ पर आपका होजएगा ओप्सन राइट अपका यहाँ पर भी आपके आगरा में है आगरा में ठीके नेश प्रस्णाप का दिया गया है के राप से कि हुलास किस जनपद में हो इस्तित है तो हुलास जो आपका है याद रखे हुलास जो आपका है यापके सहारनपूर में है option first होज़एगा सहारनपूर होज़एगा ठीक है 43 को option आपका यापकर कौन सा होज़एगा बिलकुस सही है first number अगला प्रस्ण दिया गया है कि कौन सा नगर भगवान बुद्ध का प्री नगर था बताए भई भगवान बुद्ध का प्री नगर जो इन में से था वो आपका कौन सा था तो याद रिखे स्रावस्ति ठीके स्रावस्ति है यहीं पर जादा दिन इन्होंने बेतित भी किया ह है ना तो option आपके यहां पर होजेगा आपका डे नमबर स्रावस्ति और अगला प्रस्चन आपका है कि बिहारी जी का मंदिर कहां है बिहारी तो आपका बिहारी कहां पर है बाकि बिहारी नाप सुना होगा ना 45 option right आपका जवाब यहाँ पर आपका होजेगा आपकी ब्रंदा वन में है बिहारी जी का मंदिर option आपका यहाँ पर 3rd होजेगा अगला है धम्मेक इस्तूप कहाँ पर है धम्मेक इस्तूप कहाँ पर है धम्मेक इस्तूप आपकी आपकी सारनात में है option अब कब भी होजेगा सारनाथ होजेगा शियारिस को option अब कब भी होजेगा अगला है कलिंजर उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है कलिंजर उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है तो 47 का जवाब देना है 47 का जवाब देना है कलिंजर जवाब का है यह आपके बांदा में है ठीक है कहां पर है तो कलिंजर किस जनपद में पूछा गया है ठीक है तो आपके बांदा में है और कह सकते हैं जो आपके हीरे वगार आपको देखने को मिलते हैं यूपी में आपको यह से देखने को मिलते हैं और अगला प्रसुन आपको देखा गय प्रस्ण आपके यहाँ हो घेसे सेग जाओं पर पर मेद़्जा ज futures क्याँ पर है तो अभी कश आया था मख़ए कि सेग के जस्युक जिस्टी जो मख़ए बहुत की आग में बहुत की आग्रह लिए लिक्री है तो इस प्रकास से राइट अंसल आपको कौन सा हो जएगा यहां पर आपका वो जएगा आपका 49 का नंबर ठीक है और एगला प्रस्ण दिया गया है कि दौरीका धीस मंदीर कहां पर है इस प्रस्ण का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है